Welcome साथियों, DEVBHOOMI EDUCATION POINT में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम d.el.ed का एक और पेपर लेकर आए हैं। यहाँ पर को d.el.ed का मैंने इससे पहले एक 2019-20 का पेपर आप लोगों के लिए लेकर आया था। मैं आज जो है d.el.ed का ये 2016 का पेपर है, ठीक है। तो 2016 में जो d.el.ed में जो जो पेपर आया था उस सारे क्वेश्चन को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। हालांकि यहाँ पर 200 क्वेश्चन है तो हम यहाँ पर 100 क्वेश्चन ही केवल डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि 100 क्वेश्चन में आपको एक तो मिल जाता है जीके वाला पार्ट, ठीक है। तो जीके वाला पार्ट देखने को मिलेगा। दूसरा यहाँ पर जो सीडीपी का होता है, ठीक है, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी वाला जो पार्ट होता है, इसमें आपको मनोविज्ञान वाला जो सेक्शन है तो वो उसके 50 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और 50 क्वेश्चन आपको जीके के 100 क्वेश्चन करेंगे। बाकी के जो 100 क्वेश्चन होते हैं उसमें मैथ्स वगैरह और ये रीजनिंग ये सारी चीज़ें होती है, तर्क शक्ति वाला पार्ट, तो उसको हम बाद में करेंगे, ठीक है। उसका एक अलग से मैं वीडियो बनाऊंगा उन सभी पार्ट्स के लिए। तो अभी फिलहाल ये देख लेते हैं। तो हमारे पास जो पेपर अवेलेबल है यहाँ पर वो पेपर का सेट ए है। तो आप देखेंगे इसमें किस तरीके के क्वेश्चन आए हैं और आपको किस तरीके से पढ़ाई करनी है। और आपको अगर प्रीवियस पेपर की ज़रूरत होती है कोई भी, तो आप हमारे चैनल पर जाकर के प्ले लिस्ट देख लेना। तो प्ले लिस्ट में जो है आपको दोस्तों बहुत सारे पेपर आपको मिल जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते, ज़्यादा बात ना करते हुए फटाफट से आप आंसर क्लिक करेंगे और आप मेरे क्वेश्चन के आंसर क्वेश्चन पढ़ने तक आप भी अपना आंसर रेडी रखें। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन इसमें आया था, निम्न में से कौन सा रूपांतरित चट्टान का उदाहरण नहीं है? तो भाई रूपांतरित चट्टान का उदाहरण नहीं है पूछ रहा है। देखिए संगमरमर रूपांतरित चट्टान है, क्वार्ट्ज भी है, स्लेट भी है, ये सभी रूपांतरित चट्टान के उदाहरण हैं। और यहाँ पर ग्रेनाइट जो है रूपांतरित चट्टान का उदाहरण नहीं, ऑप्शन डी यहाँ पर ठीक होता है। डोलड्रम क्या है? ठीक है, आपको जब मैं यूटेट के लिए या सीटेट के लिए ईडब्ल्यूएस पढ़ा ईवीएस पढ़ा रहा था तो उसमें भी मैंने डोलड्रम आपको कई बार बताया है। तो डोलड्रम क्या है दोस्तों? उष्ण कटिबंधी पवन पट्टियां होती हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्तरी गोलार्ध में रहने वालों के लिए 21 जून वर्ष का सबसे लंबा दिन है। दक्षिणी गोलार्ध में रहने वालों के लिए वर्ष का सबसे छोटा दिन कौन सा है? तो 21 जून ही जो है होता है सबसे छोटा दिन। देखिए उत्तरी गोलार्ध में वालों के लिए 21 जून जो है सबसे लंबा दिन है, तो फिर दक्षिणी गोलार्ध में जो होंगे उसके लिए सबसे छोटा दिन होगा ये, ठीक है ना। और संघीय बजट में राजकोषीय घाटे का अर्थ क्या है? तो संघीय बजट में राजकोषीय घाटे का अर्थ होता है दोस्तों बजट घाटे और आंतरिक और बाह्य ऋणदान में निवल वृद्धि का योग, ठीक है। तो ये ऑप्शन सी ठीक होगा। आगे है, भारत का आर्थिक सर्वेक्षण प्रत्येक वर्ष सरकारी तौर पर प्रकाशित किया जाता है, तो किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? ये भारत सरकार के वित्त मंत्रालय के द्वारा। ऑप्शन बी यहाँ पर ठीक होगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, इको मार्क क्या है? पर्यावरण अनुकूली उपभोक्ता उत्पादन को नाम पत्रित करने की एक योजना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सात है, वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट एक वार्षिक प्रकाशन है, तो किसका है भाई? ठीक है, विश्व व्यापार संगठन का, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक का, या संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम का? तो भाई ये है अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक का जो है एक प्रकाशन है, वार्षिक प्रकाशन। आगे बढ़ते केंद्रीय बजट 2017-18 में शिक्षा की गुणवत्ता, शोध, स्वायत्तता और विज्ञान पर जोर दिया गया है। इस बजट में उच्च शिक्षा में प्रवेश के लिए एक राष्ट्रीय प्रवेश परीक्षा एजेंसी के गठन की बात कही गई है। इससे पूर्व इसकी परीक्षा एजेंसी थी, तो इससे पूर्व जो है ये सीबीएसई थी, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ, वह कौन सा वित्त मंत्री रहा है जिन्होंने सर्वाधिक दस बार संसद में बजट पेश किया? तो सर्वाधिक दस बार बजट पेश किया था मोरारजी देसाई ने, ऑप्शन बी यहाँ पर ठीक है भाई। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है भीम भारत इंटरफेस फॉर मनी का संबंध किससे? भीम ऐप के बारे में आपने सुना होगा, तो भीम जो है इसका पूरा नाम भी पूछता है, ये भी ध्यान रखना है। तो ये डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देने से इसका संबंध है, ऑप्शन सी यहाँ पर ठीक होने वाला है। आगे बढ़ेंगे, प्रत्यक्ष कर में सम्मिलित नहीं है, तो प्रत्यक्ष कर में दोस्तों सर्विस टैक्स जो है प्रत्यक्ष कर में सम्मिलित नहीं होता, बाकी capital gain tax, income tax और कॉर्पोरेट टैक्स होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, रेल बजट को कब पहली बार आम बजट के साथ संसद में पेश किया गया? तो ये एक फरवरी 2017 को पेश किया गया, ठीक है। केंद्र सरकार के वर्ष 2017-18 के बजट में शिक्षा के बजट में वर्ष 2016-17 की तुलना में कितनी प्रतिशत की बढ़ोतरी प्रस्तावित है? तो ये थी जो है सात प्रतिशत, ऑप्शन बी यहाँ पर ठीक है, सात प्रतिशत, सॉरी दस प्रतिशत होना चाहिए, सात प्रतिशत नहीं दस प्रतिशत होगा इसका जवाब। आगे बढ़ते हैं, भारत की स्कॉर्पियन श्रेणी की दूसरी पनडुब्बी आईएनएस खांदेरी का जलावतरण हुआ है। तो आईएनएस खांदेरी का जलावतरण हुआ था 12 जनवरी 2017 को, ठीक है। अब आपको बता दूं, जैसे ये पेपर था दोस्तों 2016 इसमें नाम आया है, तो ये फॉर्म 2016 में भरे गए थे, लेकिन जो परीक्षा कंडक्ट हुई थी 2017 में ये परीक्षा हुई, ठीक है। तो 2017 में ये परीक्षा हुई, इसलिए इस पेपर का नाम जो है 2016 आता है, ठीक है। तो उस समय के जो ये करंट के क्वेश्चन थे वो जो है इसमें पूछे गए थे। तो सक्षम 2017 अभियान केंद्रित है, तो किस पर केंद्रित है? ये ऊर्जा संरक्षण पर केंद्रित है। आगे है उत्तराखंड सॉरी सरकार ने किस वर्ष हर साल 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाए जाने की घोषणा की थी? 2008 में की थी, ठीक है, वर्ष 2008 में की थी, ऑप्शन बी ठीक होगा यहाँ पर। आगे बढ़ते, केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री श्री प्रकाश जावड़ेकर ने सर्व शिक्षा अभियान के लिए एक समर्पित वेब पोर्टल का शुभारंभ किया। इस वेब पोर्टल का नाम क्या रखा गया है? तो इसका नाम रखा गया है शगुन, ठीक है, ऑप्शन बी ठीक है यहाँ पर। सुप्रीम कोर्ट ने भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड जिसे बीसीसीआई कहते हैं, तो इसके प्रबंधन का जिम्मा एक चार सदस्यीय समिति को सौंपा है। इस समिति के इस समिति में सदस्य नहीं है, देखिए तो यहाँ पर अनुराग ठाकुर नहीं है, विनोद राय, रामचंद्र गुहा, विक्रम लिमये है, विनोद ठाकुर नहीं है।
आगे बढ़ते हैं, साइना नेहवाल ने अभी हाल ही में Malaysia master grand premier gold badminton tournament जीता। इससे पहले यह खिताब किस भारतीय ने दो बार जीता है? तो पीवी सिंधु ने इसको दो बार जीता है इनसे पहले, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए अब इससे एक चीज़ ध्यान में रख लेना भाई, करंट अफेयर्स यहाँ से कितना पूछा जाता है, तो करंट अफेयर का बहुत महत्व है। तो पर, पर डे जो आपको करंट अफेयर भी तैयार करना है, चाहे आप मासिक पत्रिका ले लो, त्रिमासिक पत्रिका ले लो या प्रतियोगिता दर्पण ले लो, इससे आपको करंट अफेयर तैयार करना है और न्यूज़पेपर डेली अध्ययन करने हैं, जिससे कि आपका करंट अफेयर वाला पार्ट तैयार हो जाएगा। आगे है, उत्तराखंड के किस शटलर ने पुरुष एकल वर्ग के विश्व जूनियर रैंकिंग में पहला स्थान हासिल करके इतिहास रच दिया? तो इनका नाम था दोस्तों लक्ष्य सेन, ठीक है। अभी भी आप लक्ष्य सेन के बारे में पढ़ते रहते हैं, देखते सुनते रहते होंगे। इन्होंने काफ़ी जो है तरक्की की है और देश का नाम उजागर किया है। मुखौटा नृत्य शैली का संबंध निम्न में से किससे है? तो इसका संबंध है कथकली से, ठीक है। मुखौटा नृत्य शैली कथकली से संबंधित है। आगे है नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म समूह नृत्य कौन सा नृत्य मतलब युग्म समूह सत्य नहीं है, ठीक है। इसमें से जो सही नहीं है वो बताना है आपको। इसका जवाब देखिए आप यहाँ पर जो है शिव कुमार संतूर वादक हैं, हरिप्रसाद चौरसिया बांसुरी वादक, बिस्मिल्ला खां तबला वादक नहीं है, ठीक है। बिस्मिल्ला खां क्या, क्या, क्या वादक हैं, कमेंट करके बताओ, ठीक है। कांगड़ा चित्रकला शैली में किस प्रकार के चित्रों की प्रधानता रहती है? तो कांगड़ा में रहती है पौराणिक कथाओं और रीतिकालीन नायक नायिकाओं की, ठीक है, तो इसकी प्रधानता रहती है। आगे देखते हैं, सूची एक को सूची दो से यहाँ पर सुमेलित करना है। देखिए वृंदावन जो है, अब इसको नीचे ऑप्शन भी दिए हैं, आपको ऑप्शन मैच करना पड़ेगा उस हिसाब से। तो देखिए वृंदावन जो है मैसूर, ये वृंदावन गार्डन मैसूर में ये ठीक है। और उसके बाद है आपका ब्लैक पैगोडा, तो ये कोणार्क से संबंधित है। और सालारंजन संग्रहालय जो है पांडिचेरी और अरविंद आश्रम हैदराबाद, ये जो है बिल्कुल सही मैच होता है ऑप्शन बी। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है, ठीक है, इसमें से कौन सही सुमेलित है उसका युग्म देख लेना है, एक भी हो सकता है, उससे ज़्यादा भी सही सुमेलित हो सकते हैं। तो आप देखेंगे दोस्तों गरबा गुजरात का है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। गरबा कहाँ का है? गुजरात का है। मोहिनी अट्टनम उड़ीसा का नहीं है और यक्षगान कर्नाटक का है। एक और तीन यहाँ पर सही लग रहे हैं, यानी कि ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में दल बदल विरोध विषयक उपबंध जो है मिलता है? तो ये अनु, दसवीं अनुसूची में मिलता है, ठीक है, ऑप्शन डी। आगे बढ़ेंगे, किस संविधान संशोधन द्वारा भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य में ग्यारहवां मूल कर्तव्य जोड़ा गया? तो ये छियासीवां संविधान संशोधन 2002 में हुआ था, तो इसके द्वारा ग्यारहवां मूल कर्तव्य जोड़ा गया था। आगे बढ़ते हैं, केंद्रीय मंत्री परिषद के प्रति अविश्वास प्रस्ताव पुनर्स्थापित किया जा सकता है।
तो ये कहाँ पर किया जा सकता है? केवल लोकसभा में किया जा सकता है, ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं, स्वतंत्रता आंदोलन के इतिहास में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस का विशेष महत्व है। इसका विशेष महत्व क्यों माना जाता है? क्योंकि कांग्रेस के लक्ष्य के तौर पर पूर्ण स्वराज्य प्राप्ति को इसमें स्वीकृत किया गया था, इसीलिए इसको जो है इसका विशेष महत्व माना जाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सॉरी ऑलिव रिडले प्रजाति के कछुओं के अंडे देने के पसंदीदा स्थान के रूप में प्रसिद्ध भीतरकनिका सेंचुरी कहाँ पर स्थापित है? तो ये है उड़ीसा में, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर ठीक होगा। आगे बढ़ते हैं, पद्मश्री डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी का संबंध किससे है? तो पर्यावरण संरक्षण संरक्षण से डॉक्टर अनिल प्रसाद जोशी का संबंध, अनिल प्रकाश जोशी का। आगे बढ़ेंगे, भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसमें निहित होती है? तो भाई ये होती है संसद पर निहित है, ठीक है, ऑप्शन बी ठीक होगा। आगे बढ़ेंगे, गदर क्या था? तो गदर के बारे में आपको पता होगा दोस्तों, सैन फ्रांसिस्को में एक क्रांतिकारी संगठन था, ठीक है, तो यानी कि जिसका मुख्यालय सैन फ्रांसिस्को भारतीय क्रांतिकारी संघ था। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए जिनमें से कौन सा युग्म है या कौन सही है, आपको बताना है। तो देखिए आप यहाँ पर जो है विटामिन सी की कमी से क्या होता है? स्कर्वी होता है। विटामिन डी की कमी से क्या होता है भाई? रिकेट्स। और विटामिन ई की कमी से क्या होती है? रात, ये गलत है, विटामिन ई की कमी से रात्रि अंधता नहीं होती है, ठीक है। रतौंधी विटामिन ए की कमी से होती है, ये तो पता ही होगा। एक और दो केवल सही है, यानी कि ऑप्शन ए यहाँ पर ठीक होने वाला है, ठीक है, चौंतीस का ए। आगे बढ़ेंगे, गुप्त वंश के निम्नलिखित शासकों को क्रम से लगाना है आपको, ठीक है। गुप्त वंश के शासकों को देखिए, सबसे जो चार ऑप्शन है इनमें से सबसे पहला आएगा दोस्तों समुद्रगुप्त, ठीक है, समुद्रगुप्त सबसे एक नंबर पर, एक मिनट जरा सा, चलिए समुद्रगुप्त नंबर एक नंबर पर आएगा, उसके बाद आएंगे चंद्रगुप्त द्वितीय, ठीक है, ये दूसरे आएंगे, और तीसरे नंबर पे आएगा कुमारगुप्त, और चौथे नंबर पे स्कंदगुप्त, ठीक है। तो यानी कि इस हिसाब से आपका आंसर कौन सा सही होगा? बी। सबसे पहले दूसरा आएगा, उसके बाद एक तीन चार, एक तीन चार, इस तरीके से। आगे बढ़ेंगे, कन्याकुमारी का रॉक मेमोरियल निम्न में से किसके लिए समर्पित है? तो रॉक मेमोरियल है दोस्तों स्वामी विवेकानंद को समर्पित है, ऑप्शन बी यहाँ पर ठीक होने वाला है। ज़्यादा डिस्कस हम नहीं कर पाएंगे प्रत्येक क्वेश्चन पर, क्योंकि क्वेश्चन बहुत ज़्यादा होते हैं और वीडियो हमारा बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाता है, तो इस वजह से हम जो है ज़्यादा डिस्कस नहीं कर पाएंगे दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, ज्योतिबा फुले ने निम्नलिखित में से किसकी स्थापना की थी? तो इन्होंने की थी सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फुले ने, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1905 ईस्वी में लॉर्ड कर्जन द्वारा किया गया बंगाल का विभाजन कब तक अस्तित्व में रहा? तो ये जो रहा था दोस्तों सम्राट जॉर्ज पंचम के 1911 के शाही दरबार तक जो है अस्तित्व में रहा था। जो रहा था दोस्तों सम्राट जॉर्ज पंचम के 1911 के शाही दरबार तक जो है अस्तित्व में रहा था। आगे बढ़ेंगे, सूची एक को सूची दो से मिलान करना है, जिसमें बाबर द्वारा लड़े गए युद्ध हैं और सूची दो में विरोधी शासक हैं। तो अब देखिए यहाँ पर पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 में हुआ था। ये किसके साथ हुआ था? ये हुआ था इब्राहिम लोदी के साथ, ठीक है, इब्राहिम लोदी के साथ हुआ था। उसके बाद दूसरा है इसमें खानवा का युद्ध 1527 में किसके साथ हुआ था? महमूद सॉरी राणा सांगा से हुआ था, ठीक है। उसके बाद चंदेरी का युद्ध 1528 ईस्वी में हुआ था मेद, मेदिनी राय के साथ, और घाघरा का युद्ध जो है महमूद लोदी के साथ हुआ था। तो इस तरीके से आपका आंसर कौन सा सही होने वाला है? ऑप्शन ए यहाँ पर ठीक होगा। और आगे बढ़ते हैं, थर्टी नाइन फोर्टी क्वेश्चन है, केंद्र और राज्यों के मध्य होने वाले विवादों का निर्णय करने की सर्वोच्च न्यायालय की शक्ति किसके अधीन आती है? तो ये आती है मूल अधिकारिता के अंतर्गत आती है भाई, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तख्त ताउस पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह कौन था? तो मोहम्मद शाह रंगीला, आलम शाह प्रथम, जहांदार शाह या बहादुर शाह। इसका जवाब होगा मोहम्मद शाह रंगीला। आगे बढ़ेंगे, सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। सूची एक में स्थल दिए हैं, सूची दो में नदी दी है। तो मोहनजोदड़ो जो है सिंधु नदी हुआ, ठीक है, और उसके बाद कालीबंगा जो है घग्गर नदी है, लोथल आपका पता ही है भोगवा नदी हुई, और हड़प्पा जो है रावी नदी के किनारे। तो इस तरीके से ये बनेगा। तो ऑप्शन आप देख लीजिए, ऑप्शन कौन सा सही है आपका, ठीक है, यहाँ पर डी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 43 है, सूची एक को सूची दो से मिलाना है। यहाँ पर सूची मिलाने वाले बहुत ज़्यादा आए हैं, सन दिए हैं और किस सन में कौन सा युद्ध हुआ ये दिया गया है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, सबसे पहले दिया है पंद्रह में, तो पंद्रह में हुआ था अकबर का राज्यारोहण हुआ था, सॉरी युद्ध भी है और बाकी चीज़ें भी है। तो पंद्रह में जो है अकबर का राज्यारोहण हुआ था। और उसके बाद 1600 ईस्वी में क्या हुआ था भाई, सो इसमें हुआ था ईस्ट इंडिया कंपनी को जो है चार्टर दिया गया था इसमें। और 1686 में क्या हुआ था, इसमें शिवाजी का देहांत हुआ था सोलह में, ये ठीक है। और सत्रह सौ उनतालीस में हुआ था नादिर शाह का दिल्ली पर आक्रमण, ठीक है, नादिर शाह का दिल्ली पर आक्रमण हुआ था। ये रहा। तो इस तरीके से आप देखेंगे इसका सही ऑप्शन जो होगा वो ऑप्शन ए होने वाला है। नव निश्चयवाद अथवा रुको और जाओ निश्चयवाद संकल्पना के प्रतिपादक हैं, तो ये हैं दोस्तों ग्रिफिथ टेलर, इसके प्रतिपादक, ऑप्शन बी यहाँ पर ठीक होने वाला है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा एक विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र नहीं है? तो ये जो है दक्षिण पूर्व एशिया जो है विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र नहीं है, ये सघन जनसंख्या वाला क्षेत्र है।
अगला है, निम्न कृषि के प्रकारों में से कौन सा प्रकार कर्तन दहन कृषि का प्रकार है? तो ये आदिकालीन निर्वाह कृषि जो है किस प्रकार का है? कर्तन दहन कृषि का एक प्रकार है। बिग इंच पाइपलाइन के द्वारा परिवहित किया जाता है, तो इसके द्वारा जो है पेट्रोलियम परिवहित किया जाता है। अगला है, निम्न में से कौन सा एक समूह भारत में विशालतम भाषाई समूह है? तो सही जवाब होगा भारतीय आर्य, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नगरीय समूह में प्रवासी जनसंख्या अंश जो है सर्वाधिक है? तो ये मुंबई नगरीय समूह में, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर सही है। आगे है, भारत की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी एक विशेषता नगर की परिभाषा का अंग नहीं है? तो नगर की परिभाषा नगर पालिका नगर निगम का होना, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर सही है, ठीक है, ये इसका अंग नहीं है, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ इक्यावन से लेकर के आपको एक सौ इक्यावन तक के जो क्वेश्चन है दोस्तों वो मिलेंगे और जो है रीजनिंग के, मैथ्स के, इस तरीके के क्वेश्चन। तो अब हम सीधे चलेंगे कितने नंबर पे, एक सौ इक्यावन नंबर पे, 150 तक, 150 तक क्वेश्चन आपको ये तर्क शक्ति वाले मिलेंगे। देखिए अब यहाँ से जो है सीडीपी के क्वेश्चन आ गए, तो सीडीपी के क्वेश्चन हम जो है एक सौ इक्यावन से लेकर के आपको 200 तक यहाँ पर डिस्कस करेंगे। अगर कक्षा में एक छात्र लगातार अपनी आंखें रगड़ता है और श्यामपट्ट पर दिए हुए कार्य पर ध्यान नहीं देता तो वह है, तो भाई देखिए यहाँ पर आपको एक संभावना बनती है, भाई श्यामपट्ट पर वो ध्यान नहीं दे पा रहा है ना, तो उसकी समस्या है आंखों की, क्योंकि उसको साफ नहीं दिखाई दे रहा है, इसलिए वो बार बार अपनी आंखों को रगड़ता है। यहाँ पर दृश्य समस्या जो है सामने आती है। शिक्षक होने पर मैं अपनी कक्षा के उन विद्यार्थियों को पसंद करूंगा या करूंगी जो, भाई देखिए उच्च परिवार से संबंधित तो ऐसा नहीं होता, सुंदर आकर्षक भी नहीं होना चाहिए। आज्ञाकारी ठीक है, आज्ञाकारी हो तो कर सकते हैं आप, जो आज्ञाकारी नहीं है इसका मतलब नहीं है कि आप उसको पसंद नहीं करोगे, ये भी गलत माना जाएगा। तो कक्षा में क्रियाशील होते, यानी कि कक्षा में क्रियाशील होना चाहिए, एक्टिव होना चाहिए, तो उन बच्चों को पसंद किया जाता है, ठीक है। आगे है निम्न गति, निम्न विधियों में शिक्षण की कौन सी ऐसी विधि है जिसमें कि हम छात्रों को अधिक से अधिक भाग लेने का अवसर दे सकते हैं? भाई देखिए प्रदर्शन विधि में भी नहीं होता है, ठीक है, निगमन विधि और प्रश्नों सॉरी प्रश्नोत्तर विधि है, बिल्कुल सही जवाब, क्योंकि प्रश्नोत्तर विधि में टीचर प्रश्न करता है और बच्चे उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, यानी कि अधिक से अधिक भाग लेते हैं बच्चे उसमें, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पर ठीक होने वाला प्रश्नोत्तर विधि में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? पाठ्यक्रम परिचर्चा परिचर्या पाठ्यचर्या का परिशिष्ट है, बिल्कुल सही है। पाठ्यचर्या सभी शैक्षिक संस्थानों में समान रहती है, ऐसा नहीं होता है। पाठ्यचर्या में औपचारिक और अनौपचारिक शिक्षा दोनों शामिल होती है, ठीक है, एक हद तक थोड़ा बहुत, लेकिन ये सही नहीं होगा यहाँ पर। पाठ्यचर्या में मूल्यांकन के ढंग शामिल नहीं होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पाठ्यचर्या क्या होती है, पाठ्यक्रम जो होता है पाठ्यचर्या का परिशिष्ट होता है। जो पाठ्यचर्या होती है पूरी, उसका कुछ हिस्सा जो होता है क्या होता है, पाठ्यक्रम होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
यदि छात्र अपनी कक्षा में उपस्थित ना हो तो एक अध्यापक के नाते आप क्या करेंगे? भाई देखिए, वो उपस्थित क्यों नहीं हो रहा है, हम टीचर हैं तो हमको ये जानने की कोशिश करनी पड़ेगी कि अध्यापक सॉरी छात्र अगर कक्षा में नहीं आ रहा है, नहीं उपस्थित हो रहा है तो आ, वो क्यों नहीं हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, उसके कारणों को जानने का प्रयास करेंगे और जिन कारणों में जो मतलब ऐसी बाधा आ रही है उन कारणों को दूर करने की हम कोशिश करेंगे, यानी कि ऑप्शन डी यहाँ पर सही होगा। आगे, विद्यार्थियों का सर्वोत्तम मूल्यांकन निम्नलिखित पद्धतियों में से किससे किया जा सकता है? तो भाई छात्रों का मूल्यांकन जो है सतत और व्यापक मूल्यांकन से कर सकते हैं आप। सतत और व्यापक मूल्यांकन अगर आपको नहीं पता है, जिन लोगों ने बीएड वगैरह कर रखा है उनको तो पता होगा, अगर आपने नहीं किया है तो फिर आप इसको इसको पढ़ना पड़ेगा, सतत और व्यापक मूल्यांकन क्या होता है। आगे बढ़ते हैं। मान लें कि एक विद्यार्थी अपनी समस्याओं को अपने अध्यापक के साथ बांटना चाहता है और इसके लिए वो अध्यापक के पास जाता है, तो अध्यापक को क्या करना चाहिए भाई? ठीक है, तो अपनी समस्याओं को अध्यापक से साझा शेयर करना चाहता है, बांटना चाहता है, तो अध्यापक को क्या करना चाहिए भाई? देखो, अध्यापक को क्या करना चाहिए, उससे मिलना चाहिए और उसके जो उचित समाधान है, जो आ, उसके मनोबल को प्रोत्साहित करे, ऐसी जो है समाधान उसको देना चाहिए, उसकी सहायता करनी चाहिए, यानी कि ऑप्शन डी, उसे युक्त संगत सहायता दें और उसके मनोबल को प्रोत्साहित करें। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है, जब कुछ विद्यार्थी शरारत करके कक्षा में के अनुशासन को जानबूझकर भंग करने की चेष्टा कर रहे हैं तो एक अध्यापक के रूप में आपकी भूमिका क्या होगी? तो आपको क्या करना पड़ेगा भाई? देखिए, जो है उन विद्यार्थियों को विद्यालय से निकालना ऐसा नहीं होगा, उन विद्यार्थियों को पृथक करना अलग भी नहीं कर सकते, अपनी सत्ता के साथ उस समूह का सुधार करना या उन्हें आत्म परीक्षण का अवसर देना और उनके व्यवहार में सुधार लाना बिल्कुल ठीक है, उन्हें जो है अवसर देना चाहिए आत्म परीक्षण का, ठीक है, जिससे कि वो खुद का मूल्यांकन करेंगे और अपने व्यवहार में सुधार लाएंगे। अगला है 159, कार्यशालाएं किसके लिए आयोजित की जाती हैं? तो कार्यशालाएं जो है व्याख्यान देने के लिए तो आयोजित नहीं की जाती हैं, ठीक है। तो बहु लक्ष्यांक समूह नए सिद्धांत प्रदर्शित करने, प्रशिक्षण या अनुभव के लिए किए जाते हैं, ठीक है। कार्यशालाएं जब होती हैं, जब आप थ्योरी कितना भी पढ़ लो, जब तक कार्यशालाएं में नहीं आयोजित होंगी, जब तक आप उसका प्रैक्टिकल नहीं करेंगे, तब तक आपको अनुभव नहीं मिलेगा, ट्रेनिंग नहीं मिलेगी। आगे बढ़ते हैं, कक्षा में कुछ छात्र बहुत अधिक सीखने की जिज्ञासा प्रदर्शित करते हैं। यह इसलिए हो सकता है कि छात्र, देखिए किस लिए हो सकता है, देखिए छात्र प्रतिभाशाली है इसीलिए जो है ये संभव है। धनी परिवारों के हैं, बनावटी व्यवहार या उद्दंडता पैदा करने वाले हैं, करना चाहते हैं, ये सभी इसके लिए नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं, बहुत आसान क्वेश्चन है। एक अध्यापक की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? जिस विषय का उसको ज्ञान देना उसका अच्छा ज्ञान होना चाहिए, गूढ़ ज्ञान उसको होना चाहिए। और उसके बाद जो है टीचर की क्वालिटीज़ के अंदर का जो है संप्रेक्षण क्षमता भी आती है, कम्युनिकेशन स्किल भी आता है, ठीक है। और छात्र कल्याण की चिंता भी टीचर को होती ही है, नेतृत्व का गुण भी उसके अंदर होना चाहिए, ये टीचर की क्वालिटीज होती हैं। लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण विशेषता की बात हो रही है, टीचर को जिस लिए रखा गया है, ठीक है, उस विषय का उसको ज्ञान तो होना ही चाहिए, सबसे जरूरी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षक छात्र संबंधों के संदर्भ में निम्न में से कौन सी बात सही है? भाई देखिए, टीचर और छात्रों के बीच जो संबंध है वो काफ़ी निकट होना चाहिए एक दूसरे के, ठीक है, एक दूसरे को समझने वाला होना चाहिए। टीचर छात्रों की समस्या को समझे और उसके व्यवहार को समझे, और छात्र जो है टीचर की चीज़ों को जो वो बताना चाह रहा है उन चीज़ों को समझे। एक दूसरे के निकट होंगे तभी चीज़ों को समझ पाएंगे। और ये चीज़ें जितनी भी हैं उन दोनों का व्यवहार टीचर और छात्रों का, ये सभी औपचारिकता के लिए नहीं होना चाहिए, तो एक प्रकार से ये अनौपचारिक होना चाहिए, बहुत औपचारिक और निकट होना चाहिए। ऑप्शन ए यहाँ पर ठीक होगा। आगे बढ़ते हैं, छात्रों की शैक्षिक निष्पत्ति में सुधार लाया जा सकता है यदि उनके माँ बाप को प्रेरित किया जाए। तो भाई यहाँ पर देखिए, अपने बच्चों के कार्य के निरीक्षण के लिए उनको प्रेरित करना चाहिए। आगे बात करेंगे अगला क्वेश्चन, एक सजीव कक्षा की स्थिति में यह हो सकता है कि समय समय पर हंसी के फव्वारे छोड़े, संपूर्ण शांति रहे, बार बार छात्र वार्तालाप हो और उसके बाद शिक्षक छात्रों, बिल्कुल ये सही जवाब है भाई। देखिए बार बार जो है शिक्षक और छात्रों के बीच वार्तालाप होना जरूरी है, सजीव कक्षा आप इसी को कहेंगे। आगे बढ़ेंगे, कक्षा में प्रभावी अनुशासन के लिए अध्यापक को क्या करना चाहिए? तो अध्यापक को छात्रों की छात्रों को कुछ ऐसी चीजें देनी चाहिए जिसका जिस पर जो है बच्चों बच्चे पूरा उस पर बिजी हो जाए, उस समस्या को हल करने में ऐसी ऐसी प्रॉब्लम उनके सामने क्रिएट करनी चाहिए। प्रॉब्लम का मतलब उनके लिए समस्या नहीं, उनको दुखी करना नहीं, कोई ऐसी चीज़ उनको दे दो जिसको वो सॉल्व करने में लगे रहे और पूरा व्यस्त रहे। आगे है प्रभावी शिक्षण सहायक सामग्री वह है जो, देखिए शिक्षण सामग्री का प्रयोग आप किस लिए करते हैं, अपनी टीचिंग में करते हैं, ठीक है, शिक्षा को ज़्यादा प्रभावी बनाने के लिए करते हैं, ठीक है। तो ज़्यादा जो है प्रभावी जो शिक्षण सामग्री होगी वो क्या करेगी, सभी ज्ञानेंद्रियों को सक्रिय करेगी, ठीक है। छात्रों में वे अध्यापक लोकप्रिय होते हैं जो, तो छात्रों में कौन से अध्यापक लोकप्रिय होते हैं, जो उनकी समस्याओं का समाधान करने में सहायक होते हैं। अगला है, एक प्रभावी कक्षा कक्ष के वातावरण का मूल तत्व क्या है? तो भाई शिक्षक छात्रों की सजीव अंतःक्रिया, और सजीव अंतःक्रिया मैंने क्या कहा, जब छात्र और शिक्षक दोनों आपस में क्या करते हैं, कम्युनिकेशन दोनों में बहुत अच्छा होता है, दोनों एक्टिव होते हैं, तो इस तरीके से जो है जो अंतःक्रिया होती है वो सजीव मानी जाती है। यदि कक्षा के पहले दिन छात्र किसी अध्यापक को स्वयं का परिचय देने के लिए कहें तो अध्यापक को चाहिए कि वह क्या कहेगा भाई, आ, कक्षा के बाद मिलने को कहे, नहीं, संक्षेप में अपने बारे में बताए, इस मांग की उपेक्षा कर, ये तो गलत हो जाएगा, इस प्रकार के अनिष्ट मांग के लिए उन्हें डांटे नहीं। ऑप्शन बी है, संक्षेप में क्या करेंगे टीचर, अपने बारे में उनको बताएंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, बच्चों में नैतिक मूल्यों का प्रभावी रूप से विकास किया जा सकता है यदि अध्यापक यदि अध्यापक जो है स्वयं उन पर उसका आचरण करे तो इससे जो है बच्चों में क्या होगा, प्रभावी रूप से इसका विकास होगा। यदि छात्रों के एक समूह में कुछ मंद बुद्धि और कुछ प्रतिभाशाली छात्र हैं तो अध्यापक के लिए क्या करना बेहतर होगा?
तो देखिए आप भैया थोड़ा सा इसको मैं सेट कर लूँ, ये लीजिए। तो इसमें क्या होगा, शिक्षण को मध्यम स्तर पर रखना ताकि प्रतिभाशाली छात्रों के को अधिक नीरस ना लगे। अब इसमें कुछ मंद बुद्धि हैं और कुछ प्रतिभाशाली छात्र हैं एक ग्रुप में। तो इसमें क्या होगा, अगर आप हाईएस्ट लेवल का पढ़ाते हैं तो जो मंद बुद्धि बच्चे हैं उनके लिए ये कोई फ़ायदा नहीं। अगर आप लो लेवल का पढ़ाते हैं तो फिर जो है बच, ये जो हाईएस्ट बच्चे हैं, जो प्रतिभाशाली बच्चे हैं, उनके लिए बोरिंग हो जाएगा और इनके लिए सही रहेगा। तो इसलिए एक ऐसा माध्यम ढूंढा जाएगा, मध्यम स्तर, मीडियम स्तर ढूंढा जाएगा, तो जहाँ पर दोनों के लिए फ़ायदा हो, ठीक है। दोनों, ना तो कोई बोर हो, ना कोई नीरस लगे किसी को, ना ही किसी के लिए ज़्यादा कठिन हो, ठीक है। और नंबर एक तो ये है, अच्छा इसमें नीचे ऑप्शन भी दिए हैं, नंबर एक तो ये है, ठीक है। और दूसरा है, आप यहाँ पर देखेंगे मंद बुद्धि छात्रों के लिए अतिरिक्त शिक्षण का प्रबंध करेंगे, ठीक है, ये भी सही है। जो मंद बुद्धि छात्र हैं उनके लिए एक अतिरिक्त क्लासेज आप ले सकते हैं, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी यहाँ पर ठीक होगा, तीसरा और चौथा ठीक है। आगे बढ़ते हैं, औपबंधिक शिक्षण की पहचान है। तो औपबंधिक शिक्षण की पहचान दोस्तों निश्चित स्थान, निश्चित लक्ष्य, निश्चित समय सारणी, ये सभी है, ठीक है, ऑप्शन डी। पाठ्य पुस्तकों के विषय में कौन सा कथन अनुचित होगा? पाठ्य पुस्तकों की सहायता से एक निश्चित समय में विभिन्न विषयों का ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है, ठीक है, तो ये तो ठीक ही है। पाठ्य पुस्तक की सहायता से विद्यार्थी कक्षा में सुनी सुनाई बातों को घर पर भी समझ सकता है और पुनरावृत्ति का कार्य आसानी से कर सकता है, बिल्कुल ठीक है। पाठ्य पुस्तकें हमेशा उनके पास अवेलेबल होती हैं। पाठ्य पुस्तकों से प्राप्त ज्ञान पूर्ण रूप से व्यवहारिक होता है, अतः इसकी अत्यधिक उपयोगिता है। पूर्ण रूप से जो है पूर्ण रूप से व्यवहारिक नहीं होता। अधिकांशतः यह पाया जाता है कि पाठ्य पुस्तकों का प्रयोग विद्यार्थियों में रटने की प्रवृत्ति को बढ़ाता है, ठीक है। पाठ्य पुस्तकों से बच्चे रटने की प्रवृत्ति उनमें जो है बढ़ती है, ये भी ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पर ठीक है, ठीक है, इस क्वेश्चन के लिए। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है पाठ योजना से तात्पर्य है। तो पाठ योजना जब आप किसी पाठ को पढ़ाते हैं, पढ़ाने के लिए जाते हैं, उससे पहले उस पाठ की एक योजना बनाई जाती है। तो पाठ योजना का मतलब क्या है, उन सभी बातों का विवरण तैयार करना जिन्हें शिक्षक कक्षा के अंदर जाने से पहले एक निश्चित समय में पूरा करने की इच्छा रखता है। यानी कि कुल मिला के उस पाठ की योजना बनाना, कितने समय में आपको उसको पढ़ाना है और उस पाठ को पढ़ाने के लिए आपको किन किन चीज़ों का इस्तेमाल करना है, ये सारी चीज़ें उसके अंतर्गत आती हैं। समस्या समाधान अधिगम का प्रत्यक्ष संबंध है, तो जो है चिंतन स्तर से इसका संबंध है। आगे एक अच्छे अध्यापक को पाठ्य पुस्तकों के अतिरिक्त संदर्भ पुस्तकें भी पढ़नी चाहिए, इससे क्या होगा दोस्तों, ज्ञान में वृद्धि होगी। ऑप्शन ए यहाँ पर ठीक होगा। आगे बढ़ेंगे, कौन सा गुण आप छात्रों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानते हैं? हालांकि ये सभी गुण जो है छात्रों में होने चाहिए, लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण गुण माना जाता है वह स्वतंत्र रूप से विचार करना, ठीक है।
विद्यालय में बच्चों की रुचि बढ़ाने के लिए क्या किया जाना चाहिए? तो भाई देखिए, विद्यालयों में उसका जो विद्यालय का वातावरण है, उसका एटमॉस्फेयर है, ठीक है, उसको बच्चे के अनुकूल बनाना चाहिए। जिस तरीके का बच्चा पसंद कर रहा है, जैसा चाहिए उसको वैसा बनाना चाहिए। ये नहीं कि वहाँ का हवा पानी, इसको पर्यावरण से मतलब है कि आंतरिक पर्यावरण भी होता है, एक बाहरी पर्यावरण होता है, भौतिक पर्यावरण, मानसिक पर्यावरण, ठीक है, कई पर्यावरण के बहुत सारे रूप हैं, तो वो बच्चे के अनुकूल होने चाहिए। आगे बढ़ते हैं। शिक्षक, एक शिक्षक के रूप में आप छात्रों को किस प्रकार के गृह कार्य की संस्तुति करेंगे? तो कैसा गृह कार्य आप बच्चे को देंगे? जो ऐसा गृह कार्य देना चाहिए भैया जो सरल होना चाहिए, बच्चे के लिए हेल्पफुल हो, उपयोगी हो, ठीक है, वैल्यूएबल हो और उसके मनोरंजनात्मक हो, ठीक है, उसको उसमें रुचि उत्पन्न हो, ऐसा नहीं कि बोरिंग हो जाए। ऑप्शन सी यहाँ पर ठीक होगा। शिक्षक को शिक्षण से पूर्व अपने विद्यार्थियों का स्तर अवश्य जानना चाहिए, इस कथन से आप कहाँ तक सहमत है? बिल्कुल पूर्णतः सहमत है, ठीक है। जब बच्चे अपने विद्यार्थियों के बारे में, उनके स्तर के बारे में जब शिक्षक को पता होगा तो उसी तरीके से वो उनको, बच्चों को एजुकेशन देगा, उनके लिए प्लानिंग करेगा कि किस तरीके से उनको पढ़ाना है, ठीक है, पूर्णतया। आगे, बच्चों में वैज्ञानिक सोच विकसित करने के लिए आवश्यक है, तो इसके लिए क्या आवश्यक है? देखिए मैं आपको बताऊं, बच्चों के सामने छोटी छोटी समस्याएं रखी जाए, बिल्कुल छोटी छोटी समस्याएं रखी जाएंगी, वो उससे का हल निकालने की कोशिश करेंगे। बच्चों के द्वारा किए गए संभावित समाधानों का परीक्षण करेंगे, बच्चों के संभावित समाधानों हेतु प्रेरित करेंगे। बिल्कुल ठीक है, ये सभी सही है, उपरोक्त सभी। शिक्षण का आधार होना चाहिए, शिक्षण का आधार जो है परीक्षा, बालक, देखिए शिक्षण का आधार तो बालक होना चाहिए, जो बालक, क्योंकि शिक्षा किसके लिए होती है? बच्चों के लिए होती है, तो शिक्षण का आधार भी क्या होना चाहिए? बच्चा होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिव्यांग बच्चों के साथ शिक्षक का उपयुक्त व्यवहार होगा। भाई इसका व्यवहार जो है प्रेम और स्नेह का होना चाहिए। एक अच्छी पाठ्यपुस्तक अनिवार्य रूप से होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए? आकर्षक रूप से सजी हुई, चित्रों से भरी हुई, रोचक उदाहरणों से भरी हुई, त्रुटियों से रहित। एक अच्छी जो पाठ्यपुस्तक है भैया वो कैसी होनी चाहिए? देखिए इसमें भी जो होता है अलग अलग प्रकार से होता है। जो प्राइमरी हैं या छोटे बच्चे हैं, बड़े बच्चे हैं, इन सब के लिए अलग अलग होती है। लेकिन जो सबसे मेन होता है वो उस बुक में त्रुटियां नहीं होनी चाहिए। अगर त्रुटियां हुई होंगी तो सभी चीज़ का मायने खत्म हो जाएगा, ठीक है, तो त्रुटियों से रहित होनी चाहिए। जो छात्र पढ़ने में कुछ कमजोर कमजोर हो उनके प्रति आपका दृष्टिकोण कैसा होगा? तो भाई सहानुभूतिपूर्ण और सहायता वाला हमारा दृष्टिकोण होगा। उपेक्षित, कठोर और दया का ऐसा नहीं होना चाहिए। दया कहीं एक हद तक थोड़ा सा आप कह सकते हैं, लेकिन दया करके कुछ नहीं होता। उनके आ, उनकी सहायता करना हमें हमारा जो प्राइम कार्य है वही है। कोई विद्यार्थी भावी अध्ययन हेतु अपने विषयों का चयन करने में आपसे मदद चाहता है तो आप क्या करेंगे? भाई उसकी जाहिर सी बात है यार, उसकी मदद करेंगे। विद्यार्थी को बताएंगे कि आपका काम नहीं है, गलत। उसे व्यवहार व्यावसायिक सलाह एजेंसी के सलाह लेने को कहेंगे नहीं। उसे इस संबंध में अपने माता पिता से बात करने को कहेंगे नहीं। विद्यार्थी के लक्ष्य को चिन्हांकित करने का प्रयत्न करेंगे और उसे कुछ विकल्पों से परिचित कराएंगे, ठीक है, जो जो सही चीज़ें हैं उनके बारे में उसको बताएंगे।
आगे है, एक कुशाग्र विद्यार्थी यदि कक्षा में अनुशासनहीनता, अनुशासनहीन हो रहा है तो आप क्या करेंगे, उसकी समस्या को समझना चाहेंगे। ये देखिए तीनों गलत हैं, फर्स्ट वाला उसकी समस्या को समझना चाहेंगे, आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। आगे गृह कार्य को प्रतिदिन जांचना आवश्यक है क्योंकि इससे क्या होगा, देखते हैं इसके ऑप्शन पे। यह शिक्षक का अनिवार्य कर्तव्य है, ऐसा जरूरी नहीं है। इससे छात्र समय पर कार्य करने के लिए बाध्य हो जाते हैं, इससे छात्रों में तात्कालिक अशुद्धि और त्रुटि को दूर करने का गुण विकसित हो जाता है। देखिए ये बिल्कुल सही होना चाहिए, इससे शिक्षक के लिए अधिक जांचकर्ता कार्य, देखिए सबसे सही जो होगा वो ऑप्शन सी होगा। पेडागॉजी के जो क्वेश्चन होते हैं इनको हल करने का एक अलग ही तरीका होता है दोस्तों, अलग तरीके से सोचना पड़ता है मनोवैज्ञानिक तरीके से। कक्षा शिक्षण की उत्तम प्रणाली यह है कि उसमें प्रश्नोत्तर की आवश्यकता न पड़े, छात्र अध्यापक, अध्यापक से छात्र प्रश्न न पूछे, अच्छा प्रश्न पूछे है, छात्र अध्यापक से समस्या समाधान करे, ठीक है, अध्यापक और छात्र दोनों प्रश्न पूछे, तो एक उत्तम शिक्षण प्रणाली यही होना चाहिए, ठीक है, ऑप्शन डी, छात्र व अध्यापक दोनों प्रश्न, दोनों ने प्रश्न पूछने चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, सामूहिक खेलकूद से बच्चों को निम्नलिखित लाभ मिलता है। तो सामूहिक खेलकूद से देखिए, हालांकि ये सभी चीजें होती हैं, लेकिन यहाँ पर देखिए क्या होता है, जो सामाजिक आवश्यकताएं होती है, क्योंकि जो खेलकूद होते हैं ये समाज में मतलब एक समाज ही होता है, बच्चे विभिन्न बच्चे अलग-अलग प्रवृत्ति के बच्चे एक साथ मिलकर के खेलते हैं, तो उससे क्या हो जाता है, सामाजिक आवश्यकताओं के अनुरूप ये क्या करता है, एडजस्टमेंट सीखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कक्षा में छात्रों का ध्यान किस प्रकार आकर्षित कर सकते हैं? छात्रों को छात्रों में जिज्ञासा का विकास करके कक्षा में जोर से बोलेंगे नहीं, विशेष प्रकार के वस्त्र पहनेंगे नहीं, भाषा भाषण ठीक प्रकार से देंगे, एक हद तक थोड़ा बहुत ठीक हो सकता है, लेकिन जो सबसे मुख्य होगा दोस्तों वो छात्रों में रुचि और जिज्ञासा उत्पन्न करेंगे। अगर छात्रों में जिज्ञासा या रुचि उत्पन्न कर पाए या उसका उसको डेवलप कर पाएंगे तो फिर ये और जो है बाकी चीज़ें ऑटोमेटिक ठीक हो जाएंगी। सीखने की सर्वोत्तम विधि क्या है? ठीक है, करके सीखना, ऑप्शन सी, सीधे सीधे जब कोई कार्य को आप खुद करके सीखते हैं तो वो उत्तम माना जाता है। यदि छात्र शिक्षण में रुचि न ले रहे हो तो अध्यापक को क्या करना चाहिए? भाई देखिए इसमें पता करना पड़ेगा क्यों नहीं ले रहे, कक्षा से चले जाना उसका समाधान नहीं है। शिक्षण विधियों में परिवर्तित करेंगे ये बिल्कुल ठीक बैठता है, उसे विद्यार्थी को दंडित करना चाहिए, शिकायत करनी चाहिए, ये सभी गलत होंगे, ऑप्शन बी यहाँ पर ठीक है। आगे देखते हैं, छात्रों को प्रेरणा प्रदान करने हेतु उत्तम उपाय है, मुझे लगता है कि नवाचारों का प्रयोग होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यदि छात्र एक विषय में कमजोर है तो आप उसे क्या करेंगे? ठीक है, व्यक्तिगत रूप से आप उसको अतिरिक्त समय दे करके क्या कर सकते हैं, उस विषय में थोड़ा मजबूत कर सकते हैं। आगे, शिक्षा का अधिकार अधिनियम का संबंध निम्न में से किससे है? तो ये है जो है प्रारंभिक शिक्षा से, ठीक है, आरटीई का संबंध।
राइट टू एजुकेशन, ठीक है। आगे नेत्रहीन छात्रों के लिए प्रयुक्त होने वाली लिपि कौन सी है? ब्रेल लिपि होती है। अधिकांश विद्यार्थी उस शिक्षक की कक्षा में खुश होते हैं जो क्या करता है भाई, स्कूल में शिक्षकों का नेता होता है? नहीं। अनुशासन के मामले में सख्त हो? नहीं। उनकी समस्याएं हल करता है भाई, जो उनकी समस्याएं हल करेगा उसके आ, पास उससे ज़्यादा खुश रहेंगे। एक नए अध्यापक के लिए आवश्यक है कि कक्षा प्रारंभ करने से पूर्व कक्षा में अनुशासन लागू करे, विद्यार्थी के साथ संवाद स्थापित करे, विद्यार्थी को चुटकुले सुनाए, विद्यार्थी को अपनी योग्यता बताए। नहीं, बच्चों से संवाद स्थापित करे, बच्चों के से संवाद स्थापित करेगा, उनसे बातचीत करेगा, उनके बारे में कुछ बहुत जानने की कोशिश करेगा और अपने बारे में कुछ चीज़ें बताएगा, ठीक है। काफ़ी चीज़ें होती है कक्षा में जाने से पूर्व और कक्षा में जाने के प्रारंभिक दौर में, तो ये सारी चीज़ों को संवाद के माध्यम से एक दूसरे से साझा करेंगे तो ये ही आवश्यक होता है, ऑप्शन बी। तो दोस्तों ये क्वेश्चन थे पेडागोजी के, साइकोलॉजी के 50 क्वेश्चन और 50 क्वेश्चन आपको जीके के यहाँ पर मैंने आपको बताए। तो आपको अगर इन्फॉर्मेटिव लगा है वीडियो, आपको लगा है कि इससे आपकी मदद हो सकती है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। और हाँ, अगर आपको कोई क्वेश्चन में कोई डाउट लगता है जो ज़रूर कमेंट करके बताएं, उसको हम जो है उसका जितना जैसा भी उचित समाधान होगा वो हम ज़रूर कमेंट में देंगे। और डिस्क्रिप्शन और पहला कमेंट ज़रूर चेक कर लें, उसमें आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें मिल जाती हैं। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं, धन्यवाद, जय हिंद।